हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम chapter nine data handling exercise 9.1 से क्वेश्चन नंबर फोर सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, following pictograph shows the number of tractors in five villages. Pictograph क्या होता है? जिसमें डाटा पिक्चर्स के थ्रू रिप्रेजेंट किया जाता है उसे पिक्टोग्राफ कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये एक पिक्टोग्राफ है और ये पिक्टोग्राफ क्या शो कर रहा है? Number of tractors in five villages के फाइव विलेजेस में कितने ट्रैक्टर्स हैं उनके नंबर्स शो कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है विलेजेस, तो ये फाइव विलेजेस हैं, village A B C D और ई। और यहाँ नंबर ऑफ ट्रैक्टर्स हैं कि विलेज ए में इतने ट्रैक्टर्स हैं, विलेज बी में इतने ट्रैक्टर्स हैं, ठीक है। और यहाँ पर देखिए दे रखा है ट्रैक्टर की एक पिक्चर है, ठीक है, और लिखा हुआ है is equal to one tractor कि एक ट्रैक्टर जो है एक ट्रैक्टर के ही बराबर है, ठीक है, कि ट्रैक्टर की एक पिक्चर जो है वो एक ट्रैक्टर को रिप्रेजेंट कर रही है। जैसे कि विलेज ए है, विलेज ए में कितने ट्रैक्टर हैं? One two three four five six. इसी तरह विलेज बी में कितने ट्रैक्टर हैं? One two three four five. इस तरह से ये पिक्टोग्राफ फाइव विलेजेस में ट्रैक्टर्स के नंबर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब देखिए इसमें हमें से कुछ क्वेश्चन भी पूछे गए हैं। लिखा है observe the pictograph and answer the following questions, कि उस पिक्टोग्राफ को देखिए और इन क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। फर्स्ट पार्ट देखिए पूछा है which village has the minimum number of tractors. पूछा गया है कि किस विलेज में सबसे कम ट्रैक्टर्स हैं। तो अब अगर आप ये पिक्टोग्राफ देखेंगे तो आपको पता चल रहा होगा कि किस विलेज में सबसे कम ट्रैक्टर्स हैं। देखिए विलेज डी में, विलेज डी में कितने ट्रैक्टर्स हैं? वन टू थ्री। तो सबसे कम ट्रैक्टर्स किस विलेज में है? Village D. तो फर्स्ट पार्ट का आंसर है village D has the minimum number of tractors. तो सबसे कम ट्रैक्टर्स विलेज डी में है। सेकंड पार्ट देखिए क्वेश्चन पूछा है which village has the maximum number of tractors. अब पूछा गया है कि किस विलेज में सबसे ज़्यादा ट्रैक्टर्स हैं। तो अब यहाँ पे देखिए किस विलेज में सबसे ज़्यादा ट्रैक्टर्स हैं। अगर आप देखें तो विलेज सी में सबसे ज़्यादा ट्रैक्टर्स हैं, one two three four five six seven eight. तो किस विलेज में सबसे ज़्यादा ट्रैक्टर्स हैं? विलेज सी में। तो सेकंड पार्ट का आंसर है village C has the maximum number of tractors. Third part देखिए क्वेश्चन पूछा है how many more tractors village C has as compare to village B. ये पूछा गया है कि विलेज सी में विलेज बी के कंपैरिजन में कितने ज़्यादा ट्रैक्टर्स हैं। तो देखिए विलेज सी में कितने ट्रैक्टर्स हैं? One two three four five six seven eight, eight tractors हैं। और विलेज बी में कितने ट्रैक्टर्स हैं? One two three four five, village B में फाइव ट्रैक्टर्स हैं। तो विलेज सी में एट ट्रैक्टर्स हैं और विलेज बी में फाइव ट्रैक्टर्स हैं। तो विलेज सी में विलेज बी के कंपैरिजन में कितने ज़्यादा ट्रैक्टर्स हैं? तो eight minus five is equal to three, यानी विलेज सी में थ्री मोर ट्रैक्टर्स हैं। विलेज सी में बी की कंपैरिजन में तीन ज़्यादा ट्रैक्टर्स हैं। सो थर्ड पार्ट का आंसर है village C has three more tractors as compare to village B. तो विलेज सी में विलेज बी के कंपैरिजन में थ्री मोर ट्रैक्टर्स हैं, यानी थ्री ज़्यादा ट्रैक्टर्स हैं।
फोर्थ पार्ट देखिए, क्वेश्चन पूछा है what is the total number of tractors in all the five villages, कि इन फाइव विलेजेस में टोटल कितने ट्रैक्टर्स हैं। तो देखिए काउंट कीजिए, विलेज ए में कितने ट्रैक्टर्स हैं। तो देखिए विलेज ए में कितने ट्रैक्टर्स हैं, one two three four five six, six tractors हैं, ठीक है। विलेज बी में कितने ट्रैक्टर्स हैं, one two three four five, five tractors हैं। विलेज सी में कितने हैं, one two three four five six seven eight, village C में एट ट्रैक्टर्स हैं, ठीक है। विलेज डी में कितने हैं, one two three, three tractors हैं। और विलेज ई में कितने हैं, one two three four five six, six tractors हैं। तो अब देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि इन फाइव विलेजेस में टोटल कितने ट्रैक्टर्स हैं। तो इन सबको ऐड कर देंगे, six plus five eleven, eleven plus eight nineteen, nineteen plus three twenty two, twenty two plus six twenty eight, तो टोटल ट्वेंटी एट ट्रैक्टर्स हैं। तो फोर्थ पार्ट का आंसर है total number of tractors in all the five villages is equal to six plus five plus eight plus three plus six is equal to twenty eight. तो उन फाइव विलेजेस में टोटल कितने ट्रैक्टर्स हैं, ट्वेंटी एट ट्रैक्टर्स हैं। तो ये था क्वेश्चन नंबर फोर। आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर फोर सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.